पहले प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि 20 लाख करोड़ का घोटाला कांग्रेस और उसके सहयोगी दलों ने किया। अभी गृह मंत्री जी ने भी उसी बात को दोहराया है और गृह मंत्री जी ने तो बाकायदा संसद में कहा है। मैं भी कहता हूं कि जितना मुगलों ने लूटा उससे ज्यादा अंग्रेजों ने लूटा और जितना अंग्रेजों ने लूटा उससे ज्यादा कांग्रेस और उसके सहयोगी दलों ने लूटा। लेकिन सवाल यह है कि कांग्रेस और उसके सहयोगी दलों ने 20 लाख करोड़ का घोटाला कर लिया, तो क्या 20 लोगों को भी सजा हुई क्या? घोटाला 20 लाख करोड़ का और सजा 20 लोगों को भी नहीं हुई। 20 लुटेरों की भी 100% प्रॉपर्टी जब्त नहीं हुई, 20 लुटेरों को भी आजीवन कारावास नहीं हुआ। तो इसके लिए दोषी कौन है? इसके लिए दोषी हमारा घटिया कानून है। और कानून बनाना किसकी जिम्मेदारी है, आप खुद सोचिए। मैं बार-बार कहता हूं, आरोप प्रत्यारोप करने से भ्रष्टाचार खत्म नहीं होगा। तू तू मैं मैं करने से भ्रष्टाचारियों को सजा नहीं होगी। कांग्रेस और उसके सहयोगी दलों ने 20 लाख करोड़ से ज्यादा का घोटाला कर दिया। न नेहरू जी को सजा हुई, न इंदिरा जी को सजा हुई, न राजीव गांधी को सजा हुई, न राहुल गांधी को सजा हुई, न सोनिया गांधी को सजा हुई, न वाड्रा को सजा हुई, न प्रियंका को सजा हुई, न मुलायम सिंह को सजा हुई, न अखिलेश यादव को सजा हुई, न फारूक अब्दुल्ला को सजा हुई, न उमर अब्दुल्ला को सजा हुई, न करुणानिधि को सजा हुई, न उनके बेटे स्टालिन को सजा हुई, न शिबू सोरेन को सजा हुई, न उनके बेटे हेमंत सोरेन को सजा हुई, न मायावती को सजा हुई। लालू यादव को हुई है लेकिन वो भी बेल पे बाहर घूम रहे हैं। तेजस्वी को सजा नहीं हुई। ममता बनर्जी के पास आय से अधिक संपत्ति है, वो अभी बाहर मुख्यमंत्री बन के बैठी हुई हैं। उनका बेटा अभिषेक बनर्जी इतने सारे घोटालों में शामिल है, वो बाहर सांसद बन के बैठा हुआ है। तो फायदा क्या हुआ? केवल लोगों को पता चल गया कि 20 लाख करोड़ का घोटाला हुआ है, लेकिन सजा क्यों नहीं हो रही? विषय ये है। जब तक सजा नहीं होगी तब तक घोटाला नहीं रुकेगा, जब तक सजा नहीं होगी तब तक देश का फायदा नहीं होगा। चीन में कानून मंत्री को कुछ दिन पहले फांसी हुई है। चीन के एक फैक्ट्री के जीएम ने वेंडर से, यानी जो वहां पे कॉन्ट्रैक्ट पे काम करता था, उससे कुछ पैसा ले लिया था, उस कंपनी के जीएम को फांसी हुई है। सिंगापुर में एक व्यक्ति 900 ग्राम गांजा लेके पाया गया, उसको फांसी हुई है। दुनिया के कई देशों में भ्रष्टाचारियों को फांसी दी जाती है, हमारे देश में ऐसा कानून ही नहीं है। दुनिया के कई देशों में घूसखोरों को, जमाखोरों को, मिलावटखोरों को, कालाबाजारियों को, नशा तस्करों को, मानव तस्करों को फांसी का कानून है और फांसी दी भी जाती है। हमारे यहां ऐसा कोई कानून ही नहीं है। दुनिया के कई देशों में अलगाववादियों को, धर्मांतरण कराने वालों को, घुसपैठियों को, और जो वहां पे मिशनरीज धर्मांतरण कराती हैं या जिहादी जो गतिविधियां करते हैं, उनको आजीवन कारावास से फांसी का कानून है, हमारे पास है नहीं।
और सब कुछ हो रहा है, एयरपोर्ट बन रहा है, हाईवे बन रहा है, स्कूल बन रहा है, कॉलेज बन रहा है, यूनिवर्सिटी बन रहा है, जिसमें करोड़ों रुपए खर्च भी हो रहा है। कानून बनाने की तो कोई लागत नहीं होती है। तो सवाल यह है कि कानून क्यों नहीं बन रहा है? भाई सत्तर हजार करोड़ का कॉमनवेल्थ घोटाला हुआ, किसी को आजीवन कारावास फांसी नहीं हुआ। हेलीकॉप्टर घोटाला हुआ, किसी को आजीवन कारावास फांसी नहीं हुआ। आईपीएल स्पॉट फिक्सिंग में किसी को आजीवन कारावास फांसी नहीं हुआ। केरला सोलर पैनल scam में किसी को आजीवन कारावास फांसी नहीं हुआ। टू जी स्पेक्ट्रम में किसी का, का आजीवन कारावास फांसी नहीं हुआ, जबकि एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ का था वो। आधार scam हुआ था। तमिलनाडु में एक मिल्क एडल्ट्रेशन यानी दूध में मिलावट की जाती थी। एयर एयर इंडिया में एक फे, फैमिली फेयर scam हुआ था। आंध्र प्रदेश में एमआर scam हुआ, आंध्र प्रदेश में लिकर scam हुआ। इसके बाद मध्य प्रदेश में टीना जोशी, अरविंद जोशी जो दो आईएएस थे जिनके यहाँ करोड़ों की प्रॉपर्टी मिली थी, आज तक उनको आजीवन कारावास फांसी नहीं हुआ। असम में एजुकेशन scam हुआ था। इसके अलावा बेंगलुरु में मेयर फंड scam हुआ था। भारत अर्थ मूवर scam हुआ था। बिहार में फ्लड रिलीफ, सोचिए बाढ़ घोटाला हो गया, किसी को आजीवन कारावास फांसी नहीं हुई। क्यों? क्योंकि कानून घटिया है। और कानून बदलना किसका काम है, आप खुद सोचिए। बोकारो स्टील प्लांट में घोटाला हुआ, बेंगलोरी बेंगलोर के महानगर पालिका में scam हुआ। इसके अलावा सीट बेची जा रही थी एमएलसी का, उसको पकड़ा गया था, उसमें किसी को आजीवन कारावास नहीं हुआ। संसद में गड्डियां लहराई गई थी, किसी को आजीवन कारावास फांसी नहीं हुआ। चंडीगढ़ में बूथ scam हुआ। क्रीमेशन शेड स्कीम, शमशान घाट जो बनाया जाता है ना, जो इलेक्ट्रिक शमशान घाट बनाया जाता है जहां पे बिजली के द्वारा लोगों का अंतिम संस्कार होता है, उसमें बहुत बड़ा घोटाला हो गया, किसी को आजीवन कारावास फांसी नहीं हुआ। क्यों? क्यों कानून ही नहीं हमारे पास। दिल्ली जल बोर्ड में scam हुआ, दिल्ली सर्जिकल ग्लव scam हुआ, Delhi Gurgaon toll plaza scam हुआ। इसी तरीके से प्रोविडेंट फंड scam हुआ था, एक फतवा पैसा लेके जारी करते थे वो scam हुआ था, फॉरेन एक्सचेंज scam हुआ था, गोवा माइनिंग scam हुआ था, गोवा में स्पेशल इकोनॉमिक जोन scam हुआ था, ग्रेनाइट scam हुआ था, गुजरात में लैंड अलॉटमेंट scam हुआ था, हरियाणा में बीज घोटाला हुआ था, हुड्डा में प्लॉट scam हुआ था, हरियाणा में फॉरेस्ट scam हुआ था, हरियाणा में टीचर रिक्रूटमेंट रिक्रूटमेंट scam हुआ था। किसी को आजीवन कारावास फांसी हुई क्या? चौटाला को थोड़ी सजा भी हुई थी, लेकिन पार्टी अध्यक्ष आज भी बन के बैठे हुए हैं। सोच लीजिए कितना घटिया कानून है। पहली बात तो सजा थोड़ी सी हुई और सजा भी हुई, इसके बाद भी वो पार्टी के अध्यक्ष बन के बैठे हुए हैं। इसलिए मैं बार बार कहता हूं, कानून घटिया है और कानून बदलने की कोई लागत नहीं होती है। ये हमारे पास इंडियन पिनल कोड है, महाघटिया, डेढ़ सौ साल से ज़्यादा पुराना, अठारह सौ साठ में बना था। इसको रद्दी की टोकरी में फेंकने और इस अमेरिका के फेडरल पिनल कोड को भारत में लागू करने की कोई लागत नहीं आएगी, केवल कॉपी पेस्ट मारना है। और कॉपी पेस्ट कर दें तो अमेरिका इसकी रॉयल्टी नहीं मांगेगा, पैसा नहीं मांगेगा कि मेरा वाला कानून तुमने क्यों कॉपी कर लिया, नहीं मांगेगा। तो हमने कानून नहीं बनाया, इसलिए 20 लाख करोड़ का घोटाला हो गया, जैसा प्रधानमंत्री जी कह रहे थे, गृहमंत्री जी कह रहे थे, किसी को आजीवन कारावास फांसी नहीं हुआ।
HAL scam हुआ, हुडको scam हुआ, हाउसिंग लोन scam हुआ, अरावली में गुड़गांव के माइनिंग scam हुआ, इंडियन एयरफोर्स scam हुआ था, उसमें लैंड अलॉटमेंट हुआ था, इंडियन कोल scam हुआ था, रेलवे इमरजेंसी कोटा में तत्काल जो टिकट बेचते हैं उसका scam हुआ था, आईआरसीटीसी का scam हुआ, आईपीओ scam हुआ, इसरो में scam हुआ, जलगांव हाउसिंग scam हुआ। किसी को आजीवन कारावास फांसी नहीं हुई। क्यों? क्योंकि हमने पुलिस रिफॉर्म नहीं किया, जुडिशियल नहीं, Judicial Reform नहीं किया। और लुटेरे, सफेद पोस्ट लुटेरे बड़े बड़े कंपनियों के मालिक बैठे हुए हैं। एक लुटेरा तो भारत में एयरलाइन कंपनी का मालिक है, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा। भारत में जो सबसे ज्यादा जिसके पास जहाज है उसका असली मालिक एक लुटेरा है, सफेद पोस्ट लुटेरा, जो पहले भी मंत्री रह चुका है और आज भी कांग्रेस और जो उसके सहयोगी दलों की पार्टी में शामिल है। जम्मू जम्मू कश्मीर में क्रिकेट क्रिकेट में घोटाला हुआ था, जम्मू कश्मीर के एग्जाम में घोटाला हुआ, जम्मू कश्मीर रिक्रूटमेंट scam हुआ, जम्मू कश्मीर में पीएचई scam हुआ, झारखंड में मेडिकल मेडिकल इक्विपमेंट scam हुआ। आप सोचिए, हॉस्पिटल में अगर जब जो हॉस्पिटल में ऑपरेशन के जो सामान खरीदे जा रहे हैं, अगर वो घटिया क्वालिटी के होंगे, नकली क्वालिटी के होंगे, तो लोगों का ऑपरेशन कैसा होगा आप खुश खुश हो सकते हैं। अगर दवाइयाँ घटिया आएंगी, दवाइयाँ नकली आएंगी, तो लोगों की सेहत के साथ क्या होगा आप खुद समझ सकते हैं। लेकिन उसमें भी घोटाला हुआ है। कर्नाटका में हाउसिंग बोर्ड scam हुआ, कर्नाटका में वक्फ बोर्ड scam हुआ, केरला में इन्वेस्टमेंट scam हुआ, फर्टिलाइजर scam हुआ, राइस scam हुआ, मधु कोड़ा का डीए scam हुआ। मधु कोड़ा को फांसी हुई क्या? तीस पैंतीस हजार करोड़ लूट के ले गया बंदा, आज तक उसको आजीवन कारावास फांसी हुई? हंड्रेड परसेंट प्रॉपर्टी जब्त हुई क्या? नहीं हुई। क्यों? क्योंकि कानून घटिया है और कानून बदलने की कोई लागत नहीं होती। इसी तरीके से मध्य प्रदेश में स्कॉलरशिप scam हुई, महाराष्ट्र में हाउसिंग scam हुआ था, महाराष्ट्र में लैंड scam हुआ था, आदर्श हाउसिंग scam जिसकी अभी बात प्रधानमंत्री जी ने भी किया था, गृहमंत्री जी ने भी किया था। आदर्श हाउसिंग scam महाराष्ट्र का बहुत फेमस है, खूब चर्चा हुई थी, खूब उस समय मीडिया में चर्चा हुई थी। किसी को आजीवन कारावास फांसी हुआ? नहीं हुआ। महाराष्ट्र एजुकेशन scam हुआ, महाराष्ट्र मनी लॉन्ड्रिंग scam हुआ, महाराष्ट्र में पीडीएस scam हुआ था, महाराष्ट्र में स्टैम्प ड्यूटी scam हुआ था, मयंक जैन scam हुआ था, एमबीबीएस सीट में scam हुआ था, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया में scam हुआ था, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर में गिफ्ट scam हुआ था, गोल्ड scam हुआ था, मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट scam हुआ, मुंबई में सेल टैक्स scam हुआ, national Herald scam, national Herald के बारे में आपको पता है, सोनिया गांधी राहुल गांधी के खिलाफ केस चल रहा है, कितने दिन से केस चल रहा है। एक नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कानून होता अब तक दूध का दूध पानी का पानी हो गया होता। दुनिया के कई देशों ने नार्को टेस्ट, पॉलीग्राफ टेस्ट और ब्रेन मैपिंग टेस्ट को अनिवार्य किया हुआ है। भारत में कानून नहीं है, इसलिए जो लुटेरा है उसकी मर्जी है कि वो अपना नार्को टेस्ट कराए या ना कराए, उसको फोर्स नहीं किया जा सकता, कानून महाघटिया है। इसी तरीके से इसरो घोटाला हुआ, आपने याद होगा, एक फिल्म भी बन चुकी है, रॉकेटरी बन चुकी है, कुछ नहीं हुआ। ऐसे ही आपका सीमेंट घोटाला हुआ, दाल घोटाला हुआ, चावल घोटाला हुआ, आटा घोटाला हुआ, फंड घोटाला हुआ, पुणे में scam हुआ, सब रेलवे में scam हुआ, रोड में scam हुआ, पीडब्ल्यूडी scam हुआ, शारदा ग्रुप हाउसिंग scam हुआ, सत्यम scam हुआ। स्टैम्प ड्यूटी आपको याद होगा, अब्दुल अब्दुल करीम तेलगी वाला घोटाला हुआ था। इसके अलावा हसन अली वाला मनी लॉन्ड्रिंग वाला घोटाला हुआ था, चौकसी वाला घोटाला हुआ, स्टैम्प पेपर ताज कॉरिडोर scam हुआ, ताज कोऑपरेटिव scam हुआ, टॉयलेट scam हुआ, टॉयलेट बनाने में भी scam हो गया, और अभी तो मध्य प्रदेश में गोबर घोटाला भी हो गया।